What is up YouTube? My name is Aditya and welcome back to my channel The Indian Algo. So आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं Imbalance की। Imbalance क्यों इतना इंपॉर्टेंट होता है मार्केट में? रिसेंटली मुझे किसी ने एक क्वेश्चन पूछा था कि मार्केट में Imbalance क्यों क्रिएट होता है और अगर क्रिएट होता है तो वो फिल क्यों होता है। इसका बहुत ही सिंपल सा जवाब इंटरनेट पे आपको मिलेगा कि जब भी कोई Imbalance क्रिएट होता है मार्केट हमेशा बैलेंस में काम करती है, ठीक है। मार्केट हमेशा बैलेंस में काम करती है, एक बायर्स और सेलर्स के बीच में एक बैलेंस होना चाहिए। सो ये जवाब आपको इंटरनेट पे मिल जाएगा, which is very common. But actual reason क्या है कि ये Imbalance Fill होता है? एक्चुअल रीजन क्या है कि ये Imbalance Fill होता है? ऐसी, ऐसा क्या एविडेंस है हमारे पास कि ये Imbalance Fill होगा और हम लोग इसको कैसे अपने ट्रेडिंग को बेहतर बनाने के लिए यूज कर सकते हैं? सिंपल सा आंसर ये है कि for every buyer there has to be a seller. तो हर बायर, सॉरी, हर सेलर, यहाँ पे हर सेलर के लिए एक बायर तो होना चाहिए, या फिर हर बायर के लिए एक सेलर तो होना चाहिए। तो मार्केट तभी तो बैलेंस में रहेगा ना। लेकिन अगर मार्केट सिर्फ ऐसा चलता रहेगा तो कोई बैलेंस ही नहीं रहेगा। यहाँ पे सेलर्स क्रिएट हुए, Imbalance क्रिएट हो गया, यहाँ पे Imbalance क्रिएट हो गया, मार्केट कभी यहाँ पे आएगा ही नहीं बैलेंस करने के लिए, तो लोग ट्रेडिंग कैसे करेंगे? ठीक है, एल्गोरिदम काम कैसे करेगा? सो, ये जितनी भी चीज़ अभी हमने जस्ट देखी, Imbalance हो गया या बैलेंस हो गया, मार्केट हमेशा एक एल्गोरिदम पे काम करता है। जो एल्गोरिदम बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, ऑब्वियसली हम लोगों को कुछ आइडिया नहीं है उस एल्गोरिदम के बारे में, बट कुछ फुटप्रिंट्स होते हैं जो ये एल्गोरिदम पीछे छोड़ के जाता है। हम लोग वो फुटप्रिंट्स समझ सकते हैं और उसको ट्रेड कर सकते हैं। ठीक है, तो मैं बहुत सिंपल सा एग्जांपल दूंगा। समझिए, समझिए एल्गोरिदम के तरीके से हम लोग इसको देखते हैं, एल्गोरिदम के नज़रिए से हम इसको देखते हैं। जैसे यहाँ पे समझिए किसी ने, किसी एल्गोरिदम ने एक सेल पोजीशन बनाई, ठीक है, एक सेल पोजीशन बनाई, प्राइस ने Imbalance क्रिएट किया। अब इस Imbalance को देख के बहुत सारे सेलर्स एक्टिव हो जाएंगे मार्केट में, क्योंकि इतना बड़ा सेल मूव आया है, बहुत सारे लोग एग्जिट कर देंगे अपनी ट्रेड। बहुत सारे लोग क्या करेंगे, समझिए एक हायर टाइम फ्रेम का Imbalance है, ठीक है, ये हायर टाइम फ्रेम का Imbalance है जो कि हो सकता है एक घंटा या चार घंटे के टाइम फ्रेम पे। लेकिन इसके बीच में ऑब्वियसली प्राइस कहीं ना कहीं ऐसे मूव हुआ होगा, कहीं ना कहीं ऐसे मूव हुआ होगा, कहीं ना कहीं ऐसे मूव हुआ होगा, या फिर समझिए यहाँ पे Imbalance है, ठीक है, सिर्फ इतना Imbalance है, सिर्फ इतना, मैं नहीं बोल रहा कि ये पूरा Imbalance, सिर्फ इतना Imbalance है और फिर प्राइस ने ऐसा मूवमेंट दिया है हमें, ठीक है। अब एल्गोरिदम कैसे काम करता है? एल्गोरिदम इतना जानता है बस कि ये एक मूव आया है, यहाँ पे Imbalance है, तो रीसेंट, सबसे रीसेंट प्राइस कहाँ से आया है, कहाँ सबसे रीसेंट प्राइस कहाँ से आया है, जहां पे Imbalance क्रिएट हुआ है। तो जहां पे Imbalance क्रिएट हुआ है, एल्गोरिदम को पता है कि अगर प्राइस यहां से गिरा है तो सबसे एक्टिव स्टॉप लॉसेस, ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है।
सबसे active stop losses, recent stop losses कौन से एरिया में होंगे? ऑब्वियसली इन हाइस के ऊपर, इन हाइस के ऊपर, इन हाइस के ऊपर, है ना। सो ये रीजन है कि प्राइस Imbalance को फिल करने के लिए वापस जाएगा। प्राइस हमेशा ये चीजें आइडेंटिफाई करेगा, प्राइस हमेशा ये चीजें आइडेंटिफाई करेगा, ये लिक्विडिटी क्रिएट करेगा और फिर उस डायरेक्शन में वापस जाएगा। बहुत इजी हो जाता है फिर एल्गोरिदम के लिए यहाँ पे लिक्विडिटी हंट करना और इस लिक्विडिटी को यूज करना। अब देखो, बहुत लोग सोचते हैं कि लिक्विडिटी हंट होने के बाद प्राइस हमेशा नीचे गिरना चाहिए, प्राइस हमेशा नीचे गिरना चाहिए। नहीं, ऐसा नहीं होता। एल्गोरिदम इस स्टॉप लॉस को यूज कर सकता है अपने डायरेक्शन में लेके जाने, ठीक है। तो लिक्विडिटी हंट शायद यहाँ कहीं होगी, लिक्विडिटी हंट शायद यहाँ कहीं होगी और प्राइस इस इन स्टॉप लॉसेस को यूज कर सकता है अपने डायरेक्शन में लेके जाने के लिए। समझिए यहाँ पे उसने बाई किया तो इसके ऊपर क्या है, बाई स्टॉप लॉसेस ही तो लगे हुए हैं, इसके ऊपर बाई स्टॉप लॉसेस लगे हुए हैं, राइट। और यहाँ पे Imbalance है। सो इन सो एल्गोरिदम को पता है कि हाँ मुझे इस एरिया पे वापस आना है क्योंकि यहाँ पे Imbalance क्रिएटेड है। तो एल्गोरिदम क्या करेगा, इन हाइस को हंट करेगा और सीधा एक बड़ा सा अप मूव देगा, ठीक है। तो ये बहुत बेसिक सा एग्जाम्पल है जो कि बहुत लोग को नहीं पता है, ऑब्वियसली बहुत लोग को नहीं पता है। इंटरनेट पे तो मैंने ये एक्सप्लेनेशन कहीं देखा नहीं है, बट आई होप ये चीज़ आपको समझ में आई हो। तो मैं क्या करूँगा, अभी मैं इस पर्टिकुलर एग्जाम्पल को लेके मैं चार्ट्स में एक्सप्लेन करता हूँ, ठीक है। तो कोई भी एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे कि बंधन बैंक, ठीक है। बंधन बैंक बहुत क्लियरली यहाँ पे Imbalance है, बस यही चीज समझनी है। अभी आपको समझ में आ गया होगा कि जब ये Imbalance दिखा मार्केट में, जब ये Imbalance दिखा मार्केट में, मार्केट अननेसेसरी ऊपर नहीं आएगा। इधर से ही ऊपर क्यों नहीं गया, इधर से ऊपर क्यों नहीं गया, क्योंकि कोई लिक्विडिटी क्रिएट नहीं की होगी उसने शायद, क्योंकि कोई लिक्विडिटी क्रिएट नहीं की होगी। और ऑब्वियसली यहाँ पे बहुत बड़ा डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है, सो ये हमारा एलपीएस है, लास्ट पॉइंट ऑफ सप्लाई, और प्राइस यहाँ पे नीचे गिरा है, इसकी वजह से this was a big move to the down side. But again हम लोग ये चीजें समझते हैं। अब जब प्राइस ने ये Imbalance क्रिएट किया, जब प्राइस ने ये Imbalance क्रिएट किया तो उसके बाद इन हाइस के ऊपर क्या है, जब प्राइस वापस नीचे फॉल किया, जब प्राइस ने वापस नीचे एक अच्छा सा फॉल दिया हमें, तो इन हाइस के ऊपर क्या है, इन हाइस के ऊपर क्या है, इन हाइस के ऊपर, सॉरी, इन हाइस के ऊपर क्या है, यहाँ तक तो पूरा फॉल ही फॉल आया है ना। Imbalance यहाँ पे है हमारा, लेकिन हाइस देखो यहाँ पे क्रिएटेड है अच्छे से, बहुत अच्छे से मार्केट ने लिक्विडिटी क्रिएट की। जितने भी सेलर्स ने यहाँ पे स्टॉप लॉस लगाया होगा सबको ट्रैप किया, जितने भी सेलर्स को यहाँ पे स्टॉप लॉस लगाया होगा सबको ट्रैप किया। बहुत ही इजीली एक बड़ा सा अप मूव, ठीक है, इसको हम कहते हैं लिक्विडिटी रन, इसको हम कहते हैं लिक्विडिटी रन, जो कि एक Imbalance की वजह से हम उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं, एक Imbalance की वजह से हम उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो वापस से मैं रिपीट करूँगा अगर आपको नहीं समझा हो कि प्राइस Imbalance क्रिएट करेगा, फिर लिक्विडिटी क्रिएट करेगा। अब ये सब क्यों हो रहा है? क्योंकि Imbalance क्यों क्रिएट हो रहा है? क्योंकि एल्गोरिदम को पता होना चाहिए कि सबसे रीसेंट प्राइस कहाँ से आया है, सबसे रिसेंटली प्राइस कहाँ से आया है, और अगर रिसेंटली आया है तो सबसे एक्टिव स्टॉप लॉसेस कहाँ पे है, सबसे एक्टिव स्टॉप लॉसेस कहाँ पे है। और जब प्राइस को, जब एल्गोरिदम को ये चीज़ें पता है, ऑब्वियसली वो अपने आप को प्रिपेयर करेगा ऊपर जाने के लिए, क्योंकि एल्गोरिदम का काम है सिर्फ उन्हें क्वांटिटीज चाहिए, उन्हें चाहिए ऑर्डर्स। अगर उनके, अगर उनके पास ऑर्डर्स है, अगर उनको यहाँ पे इजीली अवेलेबल मिल रहे हैं सारे ऑर्डर्स, सो प्राइस भागेगा उस तरफ, price will run towards that direction very easily. और ये काम करता है हमारा Imbalance, सो दैट एल्गोरिदम को एक अच्छा क्लैरिटी मिले कि हाँ ठीक है, यहाँ से सबसे रीसेंट प्राइस फॉल किया है। कोई भी स्टॉक देख लेते हैं, अभी कौन से स्टॉक में जाऊँ, वॉच लिस्ट में जाते हैं, रैंडमली कुछ देख लेते हैं, ठीक है। मेरे को कुछ आइडिया नहीं है, मैंने चार्ट पता नहीं कब खोला है या नहीं खोला है। ब्लिस जीवीएस, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो फिलहाल तो देखो Imbalance क्रिएट हुआ है, ठीक है, Imbalance क्रिएट हुआ है, बट मुझे एग्जांपल दिखाने हैं जहाँ पे ऑलरेडी कुछ सब कुछ फिल हो चुका है। ओके ठीक है, ये चीज़ भी बहुत अच्छा है। यहाँ पे डाउन साइड Imbalance देख लेते हैं, ये Imbalance क्रिएटेड है। अब मेरे को क्वेश्चन ये आया था कि ये Imbalance क्यों फिल होता है? जरूरी नहीं कि हर बार बैलेंस करने जाएगा वो मार्केट को, it's not about only balancing. देखो लोगों को बस एक टर्म मिल गया, Imbalance बैलेंस कर होना चाहिए, तो वो लोग बोल देते हैं दैट्स इट, लेकिन असली रीजन कुछ और है और वो यहाँ पे हम लोग बहुत आसानी से समझ सकते हैं। मार्केट्स एक एल्गोरिदम के बेसिस पे चलती है। ये रहा वो Imbalance, ये रहे आपके जो लोस क्रिएट हो रहे हैं। मार्केट को पता है कि अगर यहाँ Imbalance है तो जब प्राइस स्लो डाउन हुआ होगा, देखो जब प्राइस ऊपर मूव करता है, ठीक है, बहुत सारे लोग एंट्री लेते हैं ना, इतने बड़े मूव को कोई कैप्चर नहीं कर पाता। 90% लोग इस, इस मूव को कैप्चर नहीं करते, 90% लोग इस मूव को कैप्चर करते हैं, यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से। अगर आप, तभी तो ये स्टॉप लॉसेस हंट होंगे, तभी तो ये स्टॉप लॉसेस हंट होंगे। बहुत क्लियरली अगर यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे देखोगे, कितने अच्छे अच्छे स्टॉप लॉसेस लगे होंगे। प्राइस एक अच्छा ट्रेंड बना के गया ऊपर, लेकिन एक शार्प फॉल आया। ये लिक्विडिटी हंट है, लेकिन ये कैसी हंटिंग है? अपने डायरेक्शन में लेके जाने के लिए प्राइस को। प्राइस ने यहाँ पे ऑब्वियसली कुछ हंट किया होगा, बहुत ही स्लाइट मार्जिन से एक लिक्विडिटी हंट हुई है, बहुत ही मिनिमम मार्जिन से, और उसके बाद प्राइस वहाँ से एक बड़ा फॉल दिया। अब ये जो लिक्विडिटी क्रिएट हुई है ऑब्वियसली उन्हें सेल करना होगा, उन्हें एक टाइम पे इस प्राइस को सेल करना होगा, तभी उन लोगों ने इस प्राइस मूवमेंट को क्रिएट किया, ठीक है। सो ये सब जो है ना, सब एल्गोरिदम का खेल है यहाँ पे। ऑब्वियसली हम लोग एक एल्गोरिदम से फाइट कर रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि हम वो एल्गोरिदम को रीड नहीं कर सकते। जब तक हमारे पास ये कैंडलस्टिक चार्ट है, हम लोग आइडेंटिफाई कर सकते हैं चीज़ें कैसे काम कर रही है। और सिर्फ हम नहीं, ये चीज़ें तो बहुत पहले से वाइकॉफ भी करता हुआ आ रहा है, वीसीपी करता हुआ आ रहा है, लोग कर रहे हैं बहुत आराम से। इट्स जस्ट दैट हमें समझना है कि प्राइस कब रेडी है ऊपर या नीचे मूव करने के लिए। टाटा मोटर्स ही देख लो, टाटा मोटर्स ही देख लो, अभी रिसेंटली बहुत बड़ा फॉल आया था टाटा मोटर्स में, है ना। रिसेंटली टाटा मोटर्स में इतना बड़ा फॉल आया था, राइट। लोग क्या करते हैं, यहीं से बाइंग शुरू कर देंगे कि भाई बाई कर लेते कहीं ऊपर ना भाग जाए। इस पार्ट पे देखो, ये अभी ज्यादा टाइम नहीं हुआ इस चीज को, सेवन जुलाई ना, ठीक है, सबने विटनेस किया होगा ये बड़ा सा फॉल, सब शॉक हो गए होंगे यार टाटा मोटर्स क्यों गिर गया, कोई न्यूज आई होगी क्या, क्या हुआ होगा। लेकिन इंस्टीट्यूशन को चाहिए ऑर्डर्स, इतना ऊपर जाने के लिए उनको चाहिए ऑर्डर्स, और वो ऑर्डर्स किधर क्रिएट हुए, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, ठीक है। और जब प्राइस रेडी होता है मूव करने के लिए, ऑब्वियसली इतनी सारी लो की लिक्विडिटी हंट की है और तब प्राइस ने एक बड़ा मूव दिया है। तो ये है असली रीजन Imbalance के फिल होने का, ना कि मार्केट को हमेशा Imbalance Fill करना चाहिए क्योंकि वो बैलेंस में चलती है, नहीं, मार्केट को ऑर्डर्स क्रिएट करने हैं और तभी हमें वो मूव मिलेगा हमारे डायरेक्शन में। आई होप ये एक्सप्लेनेशन आपको बढ़िया लगा हो। आई होप चीज़ें आपको यहाँ पे समझ में आई हो कि मार्केट कैसे काम कर रही है। नहीं, इसके बाद हम लोग मार्केट में थोड़ा सा बात करेंगे और इन, अ, क्या बोलते हैं, इंस्टीट्यूशनल मार्केट स्ट्रक्चर के बारे में, और फिर हम लोग बेसिक मार्केट स्ट्रक्चर या इन दोनों में से किसी चीज़ पर हम लोग बात करेंगे। और आई-, मैं कोशिश करूँगा मेरी सारी वीडियोस आगे से हिंदी में रहे आप सबके लिए। और जल्द ही, अ, हम लोग यूट्यूब लाइव करेंगे, साथ में वॉच लिस्ट प्रिपेयर करेंगे। अगर पचास लोग भी आते हैं तो भी बहुत बढ़िया है। बस आइए वॉच लिस्ट प्रिपेयर कैसे करते हैं हम लोग देखेंगे आराम से, साथ में बैठ के एक घंटा आराम से वॉच लिस्ट प्रिपेयर करेंगे। स्विंग ट्रेडिंग के लिए करेंगे, इंट्रा ट्रेडिंग इंट्राडे के लिए करेंगे, निफ्टी चार्ट्स डिस्कस करेंगे, बैंक निफ्टी करेंगे। बस आप लोग का सपोर्ट बना रहे। सो ज़रूर कोशिश कीजिए इस वीडियो को आप जितना शेयर कर सकते हैं कीजिए, अपनी स्टोरीज पे टैग कीजिए, लाइक कीजिए इस चैनल, अ, इस, इन वी-, इस वीडियो को, subscribe to my channel. Thank you so much guys, have a nice day, bye.